हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का हमारी भजन धून अपीशल चैनल पर तो दोस्तों आज मैं एंटिक हार्मोनियम लेके आया हूँ देख सकते हो यह बहुत ही दूरलब और कठीन मिलता है हर जगे ऐसा हार्मोनियम देखने को नहीं मिलता है तो आएए दोस्तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ बोडी तो यह वाल देख रहे हो ना यह वाल बीना कंपनी के पार्मोनियम पर ही देखने को मिलता है और यह साइड में कड़ा पकड़ने का आगे फाइप इस्टोपर है और साइड में भी वैसा कड़ा है पीतल का आज पीतल कोई नहीं लगाता है पीतल मेंगा है और यह धकन हटा के आपको अंदर चाबियां देखा देता हूँ देख लीजिए चाबियां कैसी फरिश पड़ी है और यह जाली है ना यह अलगी तरीके की बनावट आप देख सकते हो यह पुरानी बनावट है करीबन सो साल आसपास तो हो गई होगा डबल बैलो है और यह इस्टो पर है ना आगे यह इस्टो पर पीतल का है सर आज का लोहे का लगाता है यह पीतल का है देख सकते हैं वीडियो के अंदर और अब मैं इनको खोल के अंदर की रीड भी दिखाऊंगा तो बनर इस वीडियो के साथ दोस्तों वीडिय मेरे इस चैनल पर सभी परकार के हार्मोनियम आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले ये जाली देख लीजे ये जाली है ना डारेक्टर है फॉल्डिंग नहीं है आज काल जो बनता है नया बाजा उसमें जाली फॉल्डिंग आती है इसमें इस क्रूँ खोलेंगे तब ही जाली आप बार निकाल पाओगे वरना नहीं निकलेगी ये डारेक्टर है ये पुराना सिस्टम है आज से मलब सो साल पुराना तो हो गई होगा और सागवान की बोड़ी है सब कुछ कंपनी का है तो दोस्तों सभी परकार के मेरे इस चैनल पर हर्मोनियम मिलेगा जर्मन का हो रतिराम का हो पाली तना का हो चिमलाल कांजलाल की रीड हो पुरानी और बालू कुकड हो सभी परकार के ओल्ड हर्मोनियम मेरे इस चैनल पर वीडियो उपलगद है बीना कंपनी का कहो सभी तो दोस्तों ऐसा ही Old Harmonyum आपके दोस्त अगर ढूंट रहा है नहीं मिल रहा है तो उनको ये वीडियो शेर कीजिए ताकि वो भी ये वीडियो देखकर Harmonyum खरिद सकता है चलिए आए दोस्तों आप ये Read देख लीजिए हमसे पहले ये Read एकदम फ्रेज पढ़िए अंटस पढ़िए आप देख सकते हो स्वातिन सब तक का है गुन्चालिस गुन्चालिस दो लाइन है मैल मैल Read के उपर नाम भी है शायत आपको पढ़ने में नहीं आता होगा तो मैं पढ़ के सुना देता हूँ sr-tilok-sing लाइन है कर दो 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 कर। कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो